ये क्वेश्चन नंबर टू था जिसके बारे में बता रहा था, ये भी टेन मार्क्स का दो तीन बार आ चुका है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें ब्रास का रॉड दिया है जिसका एरिया एक हज़ार एम एम स्क्वायर और ई का वैल्यू है सौ गीगा पास्कल। इसमें भी वही काम करना है हमको, इसको तीन भाग में बांटना है, पहले तीन कंपोनेंट में बांटना है ए बी सी डी। तो ये पहला हो गया, ये दूसरा हो गया, ये तीसरा हो गया। उसके बाद मैं बताया था सबसे पहले फर्स्ट को देखना है और लास्ट को देखना है। फर्स्ट में कितना लोड लग रहा है, पचास किलो न्यूटन का, इक्वल एंड अपोजिट लगा देना, यहाँ पे भी पचास आ गया। यहाँ पे कितना लग रहा है, दस किलो न्यूटन का, तो इक्वल एंड अपोजिट यहाँ पे कितना हो गया, दस। अब जो भी निकालना है हमको बीच का निकालना है इसमें, ये ए बी हो गया, ये बी सी हो गया, ये सी डी हो गया। मैं क्या करूँगा, फिर से सेक्शन काटूँगा। बहुत इजी मेथड है सेक्शन काटना और रिएक्शन लगाना। इस डायग्राम को मैं यहाँ पे बना लेता हूँ। मैं कौन से पार्ट के लिए सॉल्व कर रहा हूँ, पार्ट बी सी के लिए, क्योंकि ए बी और सी डी तो सॉल्व हो चुका है, उसमें हमको पता चल गया है सब चीज़। इसका लेंथ ज़ीरो पॉइंट सिक्स है, इसका लेंथ वन पॉइंट टू है, इसका वन पॉइंट ज़ीरो सब मीटर में है। अब हमको क्या करना है, यहाँ पे का रिएक्शन निकालना है, है ना। ये हो गया सी, ये हो गया डी। यहाँ पे टेन किलो न्यूटन है, यहाँ पे ट्वेंटी है, और मैं लगा रहा हूँ रिएक्शन इस साइड लगा रहा हूँ जैसे हमेशा लगाता हूँ। ये हो जाएगा आर बी सी, है ना। आर को बड़ा कर लो। अब मैं condition of equilibrium of forces लगाता हूँ, sigma F X equal to zero. तो इधर इस इस क्वेश्चन में क्या हो जाएगा, plus ten minus twenty minus R B C equal to zero. तो इस क्वेश्चन में आर बी सी को सॉल्व करोगे तो आ रहा है माइनस दस किलो न्यूटन। अब इस क्वेश्चन में क्या है, माइनस आ रहा है, ये माइनस है, इसका मतलब क्या है, मैंने जो डायरेक्शन एज्यूम किया था वो गलत है। तो हमको क्या करना है, डायरेक्शन को बस चेंज कर देना है। अब ये चेंज डायरेक्शन को कहाँ पे करेंगे हम लोग, यहाँ पे भी दिखा सकते हो और डायरेक्ट यहाँ पे भी दिखा सकते हो, ठीक। माइनस आया मतलब इसका डायरेक्शन क्या हो गया, चेंज हो जाएगा। इसका डायरेक्शन कैसे चेंज होगा, ये इसका डायरेक्शन हो जाएगा इस साइड, ऐसे कंप्रेसिव हो जाएगा। तो इसी डायरेक्शन को मैं किस में बनाऊंगा, क्वेश्चन में बनाऊंगा, ठीक। पार्ट टू है, इसमें कितना आ जाएगा, दस किलो न्यूटन, दस किलो न्यूटन। अब फिर से ये पहले क्वेश्चन टाइप हो गया जो अभी मैंने लास्ट वीडियो में बताया था, इसमें भी तीन कंपोनेंट हो गए, तीनों को अलग अलग सॉल्व करना है। हाँ, इसमें एक चीज़ और बताया था मैंने, क्या बताया था, लिखना है यहाँ पे, इसमें टेंशन लग रहा है, इसमें कंप्रेशन लग रहा है, इसमें कि इसमें क्या लग रहा है, इसमें भी टेंशन लग रहा है। ये लिखने का फ़ायदा क्या है, कल कभी गलती नहीं होता इसमें, है ना। अब इसमें देखना, इसमें क्या है, total elongation of the bar निकालना है हमको। Total elongation of the bar कितना होगा इसमें, delta L total equal to A B B C plus C D. लेकिन इसमें क्या है, टेंशन है, इसमें कंप्रेशन है, इसमें टेंशन है। इसके पहले वाला जो वीडियो था उसमें तीनों में टेंशन था तो कोई प्रॉब्लम नहीं था, लेकिन यहाँ पे क्या है, कंप्रेशन है। तो कंप्रेशन में क्या करना है, जिस भी पार्ट पे कंप्रेशन है उसको हमको क्या कर देना है, निगेटिव करना है। जैसे यहाँ पे का जो पॉजिटिव है उसको क्या कर देना है, निगेटिव करना है कंप्रेशन के कारण। बस और कुछ चेंजेस नहीं करना है। फिर वैसे ही जैसे तुमने सॉल्व किया था लास्ट वीडियो में, पहले सॉल्व किए थे वैसे ही सॉल्व करना है। फिर से वही पी एल ए का वैल्यू पुट करेंगे इसमें। देखो मैंने किया है, सबका वैल्यू पुट किया है, है ना। यूनिट, यूनिट देखते रहना है, गलत नहीं होना चाहिए। सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा zero point three two M M, ये भी रहेगा प्लस में, ठीक है। प्लस आ रहा है मतलब लेंथ इंक्रीज हो रहा है। ये भी क्वेश्चन इजी है, सेम क्वेश्चन है। ध्यान कहाँ पे रखना है मैंने बता चुका हूँ, दो तीन जगह ध्यान रखना है। एक यहाँ पे कंप्रेश टेंशन कंप्रेशन टेंशन पे, कंपोनेंट पे और यूनिट पे, तीन जगह ध्यान रखना है क्वेश्चन में, फिर कभी गलती नहीं होगा। और यूनिट पे, है ना। इसके बाद है एक लास्ट क्वेश्चन है, ये भी दो तीन बार आ चुका है टेन मार्क्स का, इस टाइप का ये लास्ट क्वेश्चन है। इसके बाद मैं अलग क्वेश्चन बताऊंगा। इसमें क्या है, इसमें फिर से अस्सी किलो न्यूटन लग रहा है, इसमें टेन किलो न्यूटन लग रहा है। अब फिर से हमको क्या करना है, तीन कंपोनेंट बांटना है, तीन कंपोनेंट में डिवाइड कर देते हैं, A B B C C D. ये हो गया ए बी, ये बी सी हो गया, ये सी डी। कंपोनेंट भी दिखा सकते हो, ये वन, ये टू, ये थ्री। अब क्या सॉल्व करना है, पहले पहले और लास्ट को, पहले कंपोनेंट और लास्ट कंपोनेंट को पहले सॉल्व करना है। तो इसमें कितना लग रहा है, अस्सी लग रहा है, तो ये हो गया अस्सी। इक्वल एंड अपोजिट में ये भी हो जाएगा अस्सी, है ना। और फिर क्या, इधर कितना आएगा, इधर दस लग रहा है, तो इधर भी कितना हो जाएगा दस। देखो ये कंप्रेसिव है, ठीक है, इधर भी कितना हो जाएगा दस। अब जो भी खेल है हमारा बीसी पे खेलना है, क्योंकि ये सही होगा तो क्वेश्चन सही हो जाएगा।
चलो अब खेल स्टार्ट करते हैं। फिर से हमको क्या करना है, सेक्शन काटना है। ये सेक्शन काटने वाला मेथड तुमको कोई नहीं बताएगा, ठीक है, किसी कॉलेज में नहीं बताएँगे, देख लेना तुम लोग। ये सेक्शन काटने वाला मेथड इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि S F D B N D में भी हम सेक्शन काटेंगे, टॉर्सन वाले चैप्टर में भी हम सेक्शन काट के बनाएँगे, सीयरिंग स्ट्रेस वाले चैप्टर में भी हम सेक्शन काटेंगे। तो मैक्सिमम को चैप्टर में हमको सेक्शन काट के ही बनाना है, इसलिए अभी से इसको अच्छे से सीख लो। अभी हम लोग कौन से पार्ट को सॉल्व कर रहे हैं, पार्ट बी सी को सॉल्व कर रहे हैं। तो हमको लिख, लिखना भी है ना वहाँ पे, कौन से पार्ट को सॉल्व कर रहे हैं, बी सी पार्ट को सॉल्व कर रहे हैं अभी। तो ये हो गया सी डी, ठीक है, पार्ट बी सी को सॉल्व कर रहे हैं। ये हो गया सेक्शन, फोर्स लगा देते हैं, ये टेन हो गया, ये ट्वेंटी हो गया। मैं फोर्स का डायरेक्शन हमेशा किधर लेता हूँ, ऐसे लेता हूँ, आर बी सी। फिर condition of equilibrium of forces लगाना है, तो ये हो जाएगा minus R B C minus twenty minus दस इक्वल टू जीरो। तो R B C equal to कितना हो जाएगा, माइनस तीस, है ना, माइनस तीस होगा। माइनस का मतलब क्या है, ये माइनस का मतलब क्या है, मैंने जो डायरेक्शन लिया है वो गलत लिया है, उसको चेंज करेंगे। तो अब डायरेक्शन क्या हो जाएगा, अब डायरेक्शन ऐसे हो जाएगा। डायरेक्शन ऐसा है मतलब कंप्रेसिव है, तो इसमें मेरे को क्या करना है, कंप्रेसिव लगा देना है। कितना आ रहा है, तीस किलो न्यूटन, तीस किलो न्यूटन। इसके बाद एक, एक चीज़ और बताया ना, एक चीज़ और बताया हूँ ना, क्या करना है इसके बाद हमको लिखना है यहाँ पे, इसमें टेंशन दिख रहा है, टेंशन हो गया ये, इसमें कंप्रेशन दिख रहा है, ये कंप्रेशन हो गया, इसमें भी कंप्रेशन दिख रहा है, ये भी कंप्रेशन हो गया। अब कुछ नहीं करना है, क्वेश्चन सॉल्व हो गया। यहाँ पे बस ध्यान देना है, क्या ध्यान देना है यहाँ पे, ये टेंशन है, ये कंप्रेशन है, कंप्रेशन है, तो किसका साइन चेंज हो जाएगा, ये वाला और ये वाला। क्या हो जाएगा ये, डेल्टा एल ए बी हो जाएगा del, minus delta L B C, ये हो जाएगा minus delta L C D. फिर से वही काम करना है, पी एल अपॉन ए ये हो गया ए बी के लिए, पी एल अपॉन ए ये हो गया बी सी के लिए, पी एल अपॉन ए ये हो गया सी डी के लिए। फिर सबका वैल्यू रखना है, यूनिट चेक करना है, प्लस माइनस देखना है। इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा फिर, इसको सॉल्व करने के बाद आएगा minus zero point two five. अब ये पहला क्वेश्चन है जिसमें माइनस आया है, माइनस मतलब क्या हो रहा है, लेंथ डिक्रीज़ हो रहा है। ये मैं तुम लोग को क्यों बता रहा हूँ लेंथ डिक्रीज़ हो रहा है, इंक्रीज़ हो रहा है करके। क्वेश्चन अगर तुम्हारा कॉम्पिटिटिव एग्जाम का क्वेश्चन रहेगा तो डायरेक्ट क्वेश्चन क्या आएगा, क्वेश्चन क्या आएगा, ये क्वेश्चन दिया हुआ है, एक रॉड दिया हुआ है, एरिया दिया है, ई दिया है, इसमें ये बताओ कि लेंथ इंक्रीज हो रहा है कि डिक्रीज हो रहा है। चार ऑप्शन दे देगा कि लेंथ इंक्रीज हो रहा है, दूसरा डिक्रीज हो रहा है, इंक्रीज डिक्रीज, कि पहले इंक्रीज हो रहा है फिर डिक्रीज हो रहा है, कि पहले डिक्रीज हो रहा है फिर इंक्रीज हो रहा है। तो इस क्वेश्चन में आंसर क्या हो जाएगा हमारा, इस क्वेश्चन में आंसर डिक्रीज हो रहा है। Total elongation of the bar, elongation क्या, एलोंगेशन नहीं हो रहा है, यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, ये बढ़ नहीं रहा है लेंथ, यहाँ पे लेंथ घट रहा है। वैसे इस क्वेश्चन में क्या हो जाएगा, इसके पहले वाले क्वेश्चन में इसमें लेंथ इंक्रीज हो रहा है तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा, इंक्रीज। इसके पहले वाले क्वेश्चन में क्या हो जाएगा, जो पहले वीडियो में बताया था उसमें भी इंक्रीज, प्लस मतलब इंक्रीज हो रहा है। इसके बाद एसएससी में एक और क्वेश्चन आता है, उसमें डायरेक्ट तो बोलता है कि बीसी पे सेक्शन पार्ट बीसी पे या इस जो बार है उसका पार्ट बीसी पे कितना स्ट्रेस लग रहा है, मतलब पार्ट बीसी ये हो गया हमारा, पार्ट बीसी पे कितना स्ट्रेस लग रहा है, तो पार्ट, पार्ट बीसी पे स्ट्रेस कितना लग रहा है कैसे बताएंगे हम लोग, सिर्फ यहाँ पे क्या पूछा है, स्ट्रेस पूछा है। तो स्ट्रेस क्या होता है, स्ट्रेस क्या होता है भाई, लोड अपॉन एरिया, है ना। पार्ट बीसी पे पूछा है लोड अपॉन एरिया, हम्म, यहाँ पे तो स्ट्रेस क्या हो जाएगा, यहाँ पे स्ट्रेस होता है बीसी के लिए हो जाएगा P B C upon area B C. बस पी बी सी का वैल्यू पता है हमको, कैसे निकालेंगे, सेक्शन से निकाल लेंगे ऐसा, है ना, R B C upon area. तो डायरेक्ट हमारा एक, एक नंबर का क्वेश्चन ये बन गया, ठीक है। ऐसी ही कहाँ पे पूछ सकता है, जेई में क्वेश्चन कैसे पूछता है, पार्ट सी पे कितना स्ट्रेस आ रहा है, पार्ट ए पे कितना स्ट्रेस आ रहा है, कंपोनेंट ए पे, कंपोनेंट थ्री पे, कंपोनेंट टू पे, कौन से सेक्शन में, कौन से सेक्शन में टेंशन हो रहा है, कौन से में कंप्रेशन हो रहा है, कौन से में टेंशन हो रहा है। जैसे एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताता हूँ मैं, ये क्वेश्चन नंबर थ्री के लिए बताता हूँ मैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या बोलेगा कि ए बी पार्ट है, बी सी पार्ट और सी डी पार्ट है, तो इसमें कौन किस टाइप का स्ट्रेस आ रहा है, इसमें टेंशन आ रहा है, इसमें टेंशन आ रहा है। Option A tension tension tension, option B tension compression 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 compression, और एक सही आंसर बना देते हैं, क्या है? Tension compression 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 tension. तो अभी हम लोगों ने सॉल्व किया। देखो पार्ट ए बी पे कितना लग रहा है, टेंशन लग रहा है, बी सी पे कितना लग रहा है, कंप्रेशन, सी डी पे कंप्रेशन। तो ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, है ना, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ऐसे ही बनता है। तुम लोग सब्जेक्टिव पढ़ते हो, ऑब्जेक्टिव उसी में छुपा रहता है, तो इसको तुमको क्वेश्चन को पहचानना है। ये भी एक टू नंबर टू मार्क्स का क्वेश्चन है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और एक और क्वेश्चन पूछ सकता है, कौन सा पार्ट कंप्रेसिव स्ट्रेस से सब्जेक्टेड है या कौन सा पार्ट टेंसाइल स्ट्रेस से सब्जेक्टेड है। तो इस क्वेश्चन में आंसर क्या हो जाएगा, ओनली पार्ट ए बी है जो जिसमें टेंसाइल स्ट्रेस लग रहा है, टेंसाइल लोड या टेंसाइल स्ट्रेस लग रहा है। ऐसे छोटे छोटे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनते हैं और आगे बताते जाऊंगा मैं, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में मैं और नया क्वेश्चन लेके आऊँगा जो तुम्हारे एग्जाम में आता है, और कुछ कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बताऊंगा। ओके, इसको अच्छे से देख लीजिएगा, अच्छे से समझ लीजिएगा, कुछ भी डाउट रहेगा तो पूछ लीजिएगा, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ लीजिएगा। Okay, thank you.